Hello my dear friend, my family, hope you all are very fine and enjoying your life. Welcome to my channel the sun tarot 7777। So आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके near future में क्या होने वाला है, ठीक है, आपके निकट भविष्य में क्या कुछ हो सकता है और क्या गाइडेंस आपके लिए आ रहे हैं, मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगी, ठीक है। चाहे आपका करियर हो, लव लाइफ हो, रिलेशनशिप हो, ठीक है, या फिर मैरिज से रिलेटेड कुछ भी बातें हो, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि क्या इन्फॉर्मेशन एंजल्स आपको देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस आपके लिए बहुत ज़रूरी है near future के लिए, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और insta आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है, ठीक है। ये जो आपकी रीडिंग होगी जब भी आपके सामने आएगी उस वक्त की मैसेज होगी, ठीक है। मतलब उस वक्त आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे कर जाएगी, ठीक है, चाहे आप 1 साल बाद देखो या 2 साल बाद देखो, ठीक है। मेल फीमेल सभी लोग देख सकते हैं, गाइडेंस यहाँ मिल रहा है आपको, तो डेफिनेटली कोई भी उम्र हो, मेल फीमेल हो या कोई भी हो जेंडर के, सभी लोग देख सकते हैं, ठीक है। और ओपन माइंडेड होकर देखना है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें रेजोनेट कर सकती हैं, कुछ चीज़ें नहीं भी कर सकती हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ख्याल रखना है आप सभी को। सो अब मैं आपको बताऊंगी Pile Selection कैसे करना है, मैं आपको बता देती हूँ, उसके बाद मैं आगे आपको पॉज करके भी दिखाऊंगी ताकि अपना समय लेके आप लोग सेलेक्ट कर पाओ। देखिए, अगर आपका बर्थडे 1 से 15 के बीच में आता है तो PILE 1 आपकी रीडिंग होने वाली है, ठीक है। PILE 1 के लिए कार्ड है आपका this one, okay okay. And pile 2 के लिए है आपका 16 से 31 के बीच में आपका बर्थडे आता होगा किसी भी मंथ में, एंड कार्ड है आपके लिए, दोनों ही बहुत अट्रैक्टिव कार्ड है। सो जो भी आपको अच्छा लगे, भगवान, जीसस, अल्लाह, वाहे गुरु, जिसे भी आप मानते हो, उनका नाम लेकर आपको अपने कार्ड्स को और पाइल को सेलेक्ट करना है, ठीक है। सो अब मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी, उसके बाद मैं मिलूंगी आपको आपके रीडिंग पे। हेलो PILE 1, होप कि आप अपने इस ब्यूटीफुल कार्ड को सेलेक्ट करके आए होंगे या फिर आपका बर्थडे 1 से 15 के बीच में आता होगा। सो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और insta आईडी के थ्रू। सो अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपके near future में क्या होने वाला है एंड आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट गाइडेंस एंजल्स देना चाहते हैं। So please God give me accurate message for my dear viewers. बिल्कुल पॉजिटिव रहना है आप सभी को, ठीक है। Please God give me accurate message for my dear viewers.
सबसे पहले तो यहाँ पे आपके लिए कार्ड आया है, ओके। देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके लाइफ में वो पीस, वो शांति नहीं है, ठीक है। या तो आप जो है बहुत ज़्यादा एनजाइटी में हो, डिप्रेशन में हो, आप चाहते हो कि किसी से आपको मैसेज मिले, किसी से आपकी बात हो जाए, एक बार ही बात हो जाए, ठीक है, और आपका मन हल्का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ ये भी इंफॉर्मेशन है, वर्क का भी, आपका काम का भी बहुत ज़्यादा प्रेशर दिखाई दे रहा है आपके ऊपर, ठीक है। बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो भी दिखाई पड़ रही है। साथ साथ आप जो है कुछ प्लान करना चाहते हो, अपने ड्रीम्स पे वर्क करना चाहते हो, लेकिन आपको टाइम नहीं मिल पाता है, ठीक है। यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि डिवाइन ने आपके लिए कुछ प्लान कर रहा है, ठीक है। इन the near future कुछ ऐसा हो सकता है जिसकी वजह से आपका लाइफ जो है काफ़ी ईजिली बढ़ने लगेगा, स्मूथली चलने लगेगा, ठीक है, और पीस जो है आपके तरफ आते हुए दिखाई पड़ रहा है। ऑलराइट, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है। साथ साथ आपको अफर्मेशन भी करना चाहिए कि आप जो है चीज़ों को विजुअलाइज कीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल कहिए कि I am at peace, ठीक है, मैं ग्रेटफुल हूँ कि मुझे सब कुछ मिल रहा है। इस तरह की चीज़ें आपको कहनी चाहिए, ठीक है। और क्या इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे आपके लिए? इन्फॉर्मेशन है कि आपके लाइफ में ऐसा दिखाई दे रहा है कि काफ़ी आप जो है ना आगे आने वाले टाइम में प्यार एंजॉय अपने लाइफ में गेन कर रहे हो, ठीक है। आपके चेहरे पे वो चमक वापस से आपकी तरफ आते हुए दिखाई पड़ रही है। एंजल के साथ, भगवान के साथ आपका कनेक्शन बढ़ रहा है, ठीक है। एंड फिर से यहाँ पे ये जो कार्ड है बता रहा है कि आपकी इनर नोइंग तो हो रही है, साथ साथ आपकी इनर ब्यूटी भी बढ़ रही है, आपके मन में शांति आ रही है, आप हायर फ्रिक्वेंसी में आते हुए दिखाई पड़ रहे हो। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि शायद आपके मन में बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर उथल पुथल है, या तो खुद से नाराज़ हो या किसी से नाराज़ दिखाई दे रहे हो। आप चाहते हो कि वो एक बार क्लैरिटी दे दे एंड वो चीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। या फिर आप भगवान से क्लैरिटी चाहते हो कि किसी के साथ शायद रिलेशनशिप में हो, ठीक है, और ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो तो उतना रिस्पॉन्स नहीं देते, आप भगवान से ही अब एक्सपेक्टेशन लगाए हो कि वो उनके तरफ से कुछ क्लैरिटी मिल जाए। तो शायद रिलेशनशिप में लव लाइफ को लेकर बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिल रही है आपको, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अनलिमिटेड चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रहे हैं, ठीक है। आपके अंदर वो पोटेंशियल, आपके अंदर जो पोटेंशियल, वो पावर, जो हिडन टैलेंट है, उसको आप पहचान पा रहे हो, ठीक है। आगे आने वाले टाइम में लोग आपके एबिलिटीज़ को देखकर आपकी तरफ अट्रैक्ट भी हो रहे हैं, आपको नए अपॉर्चुनिटीज़ लाइफ में मिल रहे हैं, ठीक है।
यहाँ पे आप हेल्दी होते हुए दिखाई दे रहे हो, यहाँ पे आप in the near future complete होते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। आपको ऐसा कहना भी है, I am healthy, whole and complete, ठीक है। I always attract love, luck, wealth and success. इस तरीके से आपको मैनिफेस्ट करना है, आपको अफर्मेशन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि आप जो है नेचुरली बहुत ज़्यादा हील, री एनर्जाइज, रिजनरेट होते हुए आगे आने वाले टाइम में दिखाई दे रहे हो। आप जो है कोई भी काम एक्शन ले रहे हो अपने लाइफ में तो काफ़ी काइंड मैनर में, अंडरस्टैंडिंग मैनर में लेते हुए दिखाई दे रहे हो। और ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप जो है प्यार को अलाउ कर रहे हो कि आओ मेरे लाइफ में आओ, ठीक है। आप जो है चीज़ों को, आइडियाज़ को काफ़ी ईजिली मैनिफेस्ट कर रहे हो, ये आर्क एंजल कहना चाहते हैं आपसे, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हो रही हैं, जैसे कि आपके हेल्थ में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो रहा है। ऐसा नहीं दिखाई दे रहा कि बहुत ज़्यादा दवा खाना पड़ेगा तभी ठीक हो गए, नहीं, नेचुरली आपकी हीलिंग होते हुए मुझे दिखाई पड़ रही है यहाँ पे। साथ साथ आपके करियर में भी आपको बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहे हैं एंड लव लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि कोई बहुत सारे मन में सवाल थे तो उसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा, क्लियरिटी मिल रही है लव लाइफ में, ओके। और क्या इन्फॉर्मेशन है आपके लिए? देखिए यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है आपके लिए कि आप जो है ना काफ़ी ज़्यादा कनेक्ट होने वाले हो फर्स्ट ऑफ ऑल एंजल्स से, और इस वजह से एंजल्स आपके तरफ बहुत ज़्यादा हीलिंग भेज रहे हैं। आप यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है बिल्कुल सही पाथ पे चल रहे हो, ठीक है। थोड़ा सा और हिम्मत रखना है, आगे बढ़िए, बहुत ज़्यादा लाइट आपके लाइफ में आ रहा है, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। ऑलराइट, then यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप सभी को सबसे पहले तो एक चीज़ मैं नोटिस कर पा रही हूँ कि आप लोग जो है ना यूनिवर्स, डिफरेंट यूनिवर्स के हो, आप लोग स्टार सीड हो सकते हो, ठीक है। हो सकता है कि आप अपने लाइफ में बहुत कुछ अचीव कर चुके हो, लेकिन फिर भी आप जो है सेटिस्फाई नहीं फील करते हो, ठीक है। आपको ऐसा फील होता होगा कि मैं किसी और दुनिया का हूँ, ठीक है, मुझ में कुछ अलग एनर्जी है, मैं यूनिक हूँ, सभी के लिए, चाहे मेल हो फीमेल। तो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका जो जन्म हुआ है उसका एक बहुत ही अच्छा पर्पस है, वो आपको खोजने की ज़रूरत है, ठीक है। देखिए पर्पस आप लोग ऐसे भी पहचान सकते हो जैसे कि आपका क्या हॉबीज़ है, ठीक है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे कि जॉब वगैरह कर रहे हैं, लेकिन उनका बचपन से ही दिल था कि मैं सिंगिंग करूं, गाना गाऊं, ठीक है, गिटार प्ले करूं, पियानो प्ले करूं, वायलिन प्ले करूं। तो हो सकता है कि आपका ये लाइफ पर्पस, सोल पर्पस हो सकता है कि आप म्यूज़िक के फील्ड में कुछ बड़ा करो, ठीक है। तो आप जो है उस चीज़ को साइड से कंटिन्यू कीजिए। कुछ लोगों का ऐसा भी हो सकता है कि आप जो है मेकअप आर्टिस्ट बनना चाहते थे, लेकिन अपने काम के वजह से, फैमिली के प्रेशर की वजह से आप पढ़ाई में ही रह गए, ठीक है। अच्छी बात है, पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन साथ साथ अपने सोल पर्पस पे भी आपको ध्यान देना है। कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है कि आप हमेशा से ही लोगों को ना मदद करना चाहते, फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते थे, लेकिन खुद का फाइनेंशियल स्टेटस उतना अच्छा नहीं होने की वजह से आप नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा थोड़ा भी करके अगर आप सपोर्ट करना शुरू करते हो ना, ठीक है, तो आपके तरफ बहुत सारे अबंडेंस जो है भेजेंगे भगवान, ठीक है। इसलिए आप लोग ट्रस्ट रख के आगे बढ़िए अपने लाइफ में, ठीक है। मैं कुछ कार्ड्स लेकर आपको और बताऊंगी क्या इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। ओके, यहाँ पे जो कार्ड आया है ऐसा कहा जा रहा है कि आपके ड्रीम्स जो है फुलफिल होने वाले हैं, ठीक है, आगे आने वाले टाइम में, मतलब इन the near future. आपको बहुत सारे आइडियाज़ भी मिल रहे हैं, आपको इंस्पिरेशन भी मिल रहा है, साथ साथ आपकी अवेकनिंग भी हो रही है, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपका हो सकता है लाइफ का सबसे बड़ा ड्रीम आपका कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि उस राह पर, उस पाथ पर आप चल रहे हो और आपको क्लियरिटी मिल रही है, आपके लाइफ में अंडरस्टैंडिंग आ रही है, ठीक है। कुछ लोगों का ऐसा होता है लाइफ में कि ज़िंदगी को बस नॉर्मल तरीके से काट रहे हैं, तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप ज़िंदगी को जियोगे, एंजॉय करोगे इन the near future, ठीक है। कुछ लोगों को स्पिरिचुअल एडवाइसर या साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत पड़ सकती है आगे आने वाले टाइम में, इन the near future में, मुझे ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये अगर आपको ज़रूरत है तो आप मिल सकते हो किसी tarot रीडर से, गाइडेंस चाहिए, या एस्ट्रोलॉजर से, या फिर साइकोलॉजिस्ट से। तो ज़रूरी है कि आप एक बार कांटेक्ट कर लीजिए, ठीक है। हो सकता है कि वहीं पे आपका समाधान हो, ओके। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके जो ड्रीम्स है उसको एक एंजल की तरह पर होते हैं ना, पर विंग्स लगने वाले हैं, और कुछ ना कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत बड़ा होगा आपके लाइफ में इन the near future. आपके सबसे बड़े ड्रीम पूरे होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। उसके साथ साथ आपकी अवेयरनेस भी जाग रही है, मतलब पर्सनल अवेयरनेस, जैसे कि लव लाइफ में कैसे किसी को ट्रीट करना है, कैसे बिहेव करना है, पेरेंट्स के साथ, सिबलिंग्स के साथ, फैमिली के साथ कैसे बिहेव करना है, सब कुछ सीखते हुए दिखाई दे रहे हो। साथ साथ आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है। तो स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, it means कि आप बहुत ज़्यादा समझदार हो रहे हो, ठीक है। आपके अंदर अंडरस्टैंडिंग आ रही है और आपका जो इंटेंशन है, जैसे कि कुछ हो सकता है कि कुछ लोगों को लेकर नेगेटिव वगैरह फील करते होंगे, तो आप न्यूट्रल होते हुए दिखाई दे रहे हो, चीज़ों को नॉर्मलाइज कर रहे हो, ये भी यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। और मैं सभी को ऐसा कहना भी चाहूँगी कि अगर कोई है ऐसे आपके लाइफ में जो कि आपसे जेलस फील करता है या फिर आप उनको देखकर निगेटिव फील करते हो, कहा जा रहा है कि इग्नोर कीजिए, ठीक है, क्योंकि उन पे अगर अपना एनर्जी दे रहे हो तो कोई फ़ायदा नहीं है, उसके बदले में आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है, सिर्फ फ्रस्ट्रेशन आएगा। देखिए यहाँ पे आपके लिए कार्ड है, अनकंडीशनल लव आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है। ये अनकंडीशनल लव आपके पार्टनर से, आपके डिस्टेंट लाइफ पार्टनर से आपको मिल सकता है, ठीक है।
यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन और है कि अगर आप लोग शादीशुदा हो तो आपकी मैरिड लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा शांति आ रही है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का married life ups downs ups downs चल रहा है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा बैलेंस आएगा। आपका रिलेशनशिप हो या आप मैरिड पर्सन देख रहे हो, आपका जो प्यार का वाइब्रेशन है वो अच्छा होते हुए दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। अगर आपके पर्सन आपको वैल्यू नहीं देते थे तो यहाँ से दिखाई दे रहा है कि उनके थॉट प्रोसेस में चेंजेस आ रहा है, उनके इंटेंशन में, जो भी आपको लेकर वो सोचते हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है कि अब वो आपका ख्याल रखेंगे, नर्चर करेंगे, पैम्पर करेंगे, वो आपको फील करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोग ये भी अफर्म कर सकते हैं कि I feel good, I am happy, I am grateful, ठीक है। यहाँ पे ये भी आप लोग कह सकते हो every cell in my beings vibrates at the rate of love, ठीक है। तो ये चीज़ है कि अनकंडीशनल लव भी आपको मिलेगा, ठीक है। उसके लिए आपको थोड़ा रेडी तो होना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप कोई भी चीज़ अपने लाइफ में करते हो, खाने भी अगर आप जा रहे हो ना, तो आपको उसके लिए थोड़ा ना थोड़ा थोड़ा तो मेहनत करना ही पड़ेगा, ठीक है। लाइक अपने प्लेट में जो है चीज़ें लेनी पड़ेंगी, उसके बाद अपने हाथों से खुद को खिलाना पड़ेगा, तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि अगर आपके पास अभी चीज़ें नहीं हैं फिर भी आप थैंकफुल रहिए, ग्रेटफुल रहिए, ठीक है। जो भी चीज़ें अभी है आपके लाइफ में, आप देखोगे आपके लाइफ में चेंजेस होगा, ठीक है। अगर आप प्यार की कमी महसूस करते हो तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि प्यार भी मिलेगा और वो अनकंडीशनल होगा। मैंने रीडिंग बनाया है डिस्टेंट लाइफ पार्टनर पे, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। मैं स्क्रीन में लगा दूंगी, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और आपको ये भी पता चलेगा कि किस तरह के पर्सन आपको मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल कार्ड आया है आपके लिए, खुद आया है, ठीक है। फॉलन कार्ड है। यहाँ पे आर्क एंजल माइकल का कार्ड है। It means कि आगे आने वाले टाइम में चाहे आपका ड्रीम हो, आपका करियर हो, रिलेशनशिप हो, मैरिड लाइफ हो, वो सभी बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड होते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि आप सभी जानते हो जो आर्क एंजल माइकल होते हैं उनका काम ये होता है कि अपने बच्चे को, ठीक है, सभी को प्रोटेक्ट करना, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है कि आपका लाइफ जो है काफ़ी जल्दी प्रोटेक्शन में आने वाला है, ठीक है। क्रिस्टल क्लियर क्लैरिटी मिल रही है, ठीक है। सच्चाई आपके सामने आ रही है, आपका जो मेंटल ब्लॉक्स है वो ख़त्म हो रहा है, मेंटल हेल्थ आपका मतलब अच्छा होते हुए दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। जैसे कि आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है तो ऑफकोर्स आपका दिमाग शांत हो रहा है तभी तो, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो भी ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है वो आपके सभी के साथ, अपने पूरे फैमिली के साथ आप शेयर कर रहे हो, ठीक है। ये सारे इन्फॉर्मेशन है। स्पेशली मुझे अभी तक रीड करते करते यहाँ पे ये पता चला कि आपके लाइफ में जो भी कंफ्यूजन है वो सबसे पहले ख़त्म हो रहा है, ठीक है। चाहे रिलेशन को लेकर हो, मैरिड लाइफ को लेकर हो या करियर को लेकर हो, वो टेंशन तनाव ख़त्म हो रहा है और आपको बहुत अच्छे क्रिएटिव आइडियाज़ भी मिल रहे हैं। और ऐसा कहा जा रहा है कि आपको प्रार्थना करना चाहिए, ठीक है। प्रे करोगे तो बहुत कुछ मिलेगा आपको, ठीक है। एंड एक यहाँ पे इस कार्ड के थ्रू है वो है ओके। सो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके लव लाइफ में बहुत बड़ा चेंजेस होने वाला है बहुत सारे लोगों के लिए। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ट्रैवलिंग दिखाई दे रहा है। आगे आने वाले टाइम में ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर हो सकता है आपके तरफ ट्रैवल करके आपसे मिलने के लिए आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, आपके एनर्जी में चेंजेस हो रहा है, ठीक है। और बहुत बड़ी बात है कि आपको आपके डिवाइन लव मिल रहे हैं। कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है कि कार्मिक रिलेशन ख़त्म हो, कोई न्यू पर्सन आए, आपको संभाले, समझाए और काफ़ी यूनिक सा फील कराए, ठीक है। क्योंकि deep affection, love, spiritual love मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ बहुत सारे लोगों के लिए, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छा प्योर आया है आप सभी के लिए। तो और क्या आगे होने वाला आपकी लाइफ में मैं आपको बताना चाहूँगी। यहाँ पे पहले देखिए आप सभी के लिए कार्ड है कि आप जो है मून की एनर्जी है, अभी बहुत ज़्यादा डिप्रेशन एंजाइटी है, ठीक है। थोड़ा दिन चल सकता है, मे बी 10 डेज चल सकता है, लेकिन उसके बाद ये जो ब्लैक क्लाउड्स कह सकते हैं वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और आपकी लाइफ में खुशियाँ आएंगी। उसके बाद है 10 ऑफ वाटर। यस, यहाँ पे तो रियूनियन बहुत सारे लोगों का दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि किसी के साथ आपका ट्रस्टवर्दी रिलेशनशिप शुरू होने वाला है। साथ साथ फैमिली भी आपके साथ बहुत ज़्यादा घुल मिल रही है, आपको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएशन मिल रहा है, प्यार मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे हो सकता है कि आपकी फैमिली जो है आपके रिश्ते के लिए मान जाए, ये भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। Then क्या इन्फॉर्मेशन है, यहाँ इन्फॉर्मेशन है आपके लिए don't give up. यहाँ ऐसा कहा जा रहा है कि अगर आप किसी चीज़ के लिए स्टैंड ले रहे हो, कभी कभी थक जाते हो, हार जाते हो, कहा जा रहा है गिव अप मत कीजिए क्योंकि काफ़ी जल्दी वो आपका सपना पूरा होने वाला है, ठीक है। अपने ऊपर आपको करेज रखना है और बिलीव भी रखना है, ठीक है। यहाँ आगे आने वाले टाइम में near future में आप काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हुए दिखाई दे रहे हो, साथ साथ इंटेलिजेंट हो रहे हो, आपके विजडम में भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ होते हुए दिखाई पड़ रहा है। Then क्या इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे दो कार्ड आया है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि कोई भी काम अगर आप कर रहे हो तो उसको काफ़ी पेशेंस के साथ और सीक्रेटली करना है, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि अभी आपको थोड़ा अपने करियर पे भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। और अगर आपका कोई ड्रीम है तो उसके लिए आपको प्लान करना चाहिए और उस पर काम करना चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा है। और एक बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप किसी चीज़ को मैनिफेस्ट करते हो तो वो आपका मैनिफेस्टेशन अभी पूरा हो जाएगा, ठीक है। एक वीक के अंदर अगर आप कुछ अच्छा मैनिफेस्ट कर रहे हो तो बहुत आपका मैनिफेस्टेशन पूरा हो सकता है, चांसेस है। यहाँ पे आपका लाइफ जो है बिल्कुल एक मैजिक की तरह है, आपके हाथ में है, ठीक है। आपकी ज़िंदगी का जो डोर है वो आपके हाथ में है। अगर आप मैनिफेस्ट करते हो तो मैनिफेस्ट करके बहुत सारी चीज़ें पा सकते हो। ओके, यहाँ पे रिलेशनशिप आप सभी का, कुछ लोग रिलेशनशिप में हो तो आपका रिलेशनशिप जो है एक न्यू लेवल पे जाते हुए दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का रीयूनियन हो रहा है, बहुत सारे लोगों का ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका शादी भी हो सकता है, हायर लेवल पे जा रहा है, मतलब आप दोनों के बीच का जो कनेक्शन है, बाउंडिंग है, वो और भी स्ट्रांग होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आपके पर्सन जो आपको वैल्यू नहीं देते थे वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एम्पैथेटिक होते हुए दिखाई दे रहे हैं, केयर करते हुए दिखाई दे रहे हैं, काइंड होते हुए दिखाई दे रहे हैं और प्यार भी बहुत कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए है कि आप 3 तक आपका जो है थोड़ा प्रॉब्लम चल सकता है, 3 दिन आप थोड़ा सा सैड जैसा फील कर सकते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि अगर आप कुछ लोगों को माफ़ करके आगे बढ़ते हो लाइफ में तो आपका ये जो सैडनेस है, दुख है, दर्द है, वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आपने शायद किसी वैसे पर्सन से एक्सपेक्टेशन लगा लिया जो कि आपके लिए कभी लॉयल नहीं था, ठीक है। कहा जा रहा है कि उसको भूल जाइए और लाइफ में आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और क्या इन्फॉर्मेशन है आपके लिए, इम्प्रेस का कार्ड है, लाविश अवेयरनेस आपके लाइफ में आ रहा है 3 वीक के अंदर। हो सकता है कि आपका करियर में कुछ बहुत बड़ा आपको अपॉर्चुनिटी मिले। साथ साथ यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि अगर आपका कोई बिजनेस है तो उसमें आपका ये दिखाई दे रहा है कि बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ेगा आगे, ठीक है। अबंडेंस यहाँ दिखाई दे रहा है कि हेल्थ में इम्प्रूवमेंट, पैसे आपके तरफ आ रहे हैं, ठीक है, आपके ड्रीम्स पूरे हो रहे हैं। यहाँ पे इंफॉर्मेशन है आपके लिए, जो भी इल्यूजन, जो भी मिसकंसेप्शन है वो ख़त्म हो रहे हैं और आप काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हुए दिखाई दे रहे हो। ओके, यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि अपने थोड़े से अहंकार या फिर ईगो को आपको क्या करना है, कम करना है, मेंटेन करके रखना है, क्योंकि आपका गुस्सा, निगेटिविटी आपको पीछे की ओर ढकेल सकता है। इसलिए आपको अपने ईगो को या गुस्सा, अहंकार को ख़त्म कर देना है। 3 ऑफ फायर, वैसे अबंडेंस आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। किसी चीज़ के लिए आप लॉन्ग टर्म प्लान करने वाले हो इन the near future और आपको काफ़ी ज़्यादा विक्ट्री मिल रहा है, गुड न्यूज़ मिलते हुए दिखाई दे रहा है in the near future. Okay, and यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन है, वो है कि The end of a phase और सिचुएशन, जो भी अभी का सिचुएशन चल रहा है, ठीक है, अगर बुरा सिचुएशन है तो वो ख़त्म होने वाला है, आपकी स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है और कहा जा रहा है कि आप मूव ऑन करने वाले हो अपने लाइफ में, ठीक है। आप अपने near future में कुछ बहुत बड़ा एक्सपीरियंस करते हुए दिखाई पड़ रहे हो। ओके, सो अगर आप लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहते हो तो कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और insta ID के थ्रू। होप कि आपको क्लियरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा कि इन the near future आपके साथ क्या होने वाला है, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ये मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है आप सभी से। सो चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और अपने पूरे फैमिली का भी।
सो हेलो pile 2, hope कि आप अपने इस ब्यूटीफुल कार्ड को सेलेक्ट करके आए होंगे या फिर आपका बर्थडे 16 से 31 के बीच में आता होगा। सो अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपके near future में क्या कुछ होने वाला है, राइट। सो आप लोग बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पर्सनल रीडिंग के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और insta ID के through. So please God give me accurate message for my dear viewers. Okay, बहुत अच्छा कार्ड आया है, एंजल ऑफ गुड फॉर्चून का कार्ड आया है आपके लिए। एंड यहाँ पे ओके, चलिए मैं आपको कुछ बताती हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगी एंजल ऑफ गुड फॉर्चून का कार्ड आया है। It means कि कुछ बहुत इनक्रेडिबली आपके लाइफ में चेंजेस होने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल एंजल आपको ये कहना चाहते हैं कि आप जो है काफ़ी ज़्यादा लकी हो और आपके near future में कुछ बड़ा ब्लेसिंग्स आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है। हम गहराई में जानेंगे कि क्या आपको ब्लेसिंग्स मिलेगा। तो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अबंडेंस एंड प्रॉस्पेरिटी आपके लाइफ में आ रही है, ठीक है। तो मैं आपको बता सकती हूँ कि मटेरियलिस्टिक थिंग्स में बहुत ज़्यादा आपकी क्या हो रही है, उन्नति हो रही है। मतलब हो सकता है कि प्रॉस्पेरिटी आ रही है आपकी तरफ, पैसे आ रहे हैं, प्रॉपर्टी वगैरह खरीदो आप, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ साथ यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके किसी स्पेशल वन से, ठीक है, कोई आपसे बहुत ज़्यादा प्यार कर रहा है, उसके तरफ से कुछ बहुत अच्छा एक्साइटिंग भरा गिफ्ट आपको मिल रहा है। ये भी चीज़ यहाँ दिखाई दे रहा है। बहुत सारे लोगों का बर्थडे आ रहा है, तो हो सकता है कि आपका बर्थडे बहुत ज़्यादा स्पेशल एंड काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल होने वाला है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आपको कोई ना मिलने वाले भी हैं जो कि जिसके साथ आपका जो रिलेशनशिप होगा वो काफ़ी ज़्यादा सेफ एंड एडवेंचरस होने वाला है। बहुत सारे लोग जो है आज ट्रैवल करते हुए भी बहुत सारे लोग मुझे दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको बोल सकती हूँ कि आगे आने वाला जो आपका टाइम है उसमें आप बहुत ज़्यादा वास्ट एंड लैविश अबंडेंस जो है अपने लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। एंड कुछ लोग ट्रैवल भी करने वाले हैं इन the near future, ये एनर्जी है। तो एंजल ऑफ गुड फॉर्च्यून मतलब कि बहुत सारे गुड फॉर्च्यून, अच्छी चीज़ें आपकी तरफ आ रही हैं, स्पेशली आपके करियर में दिखाई दे रहा है।
कि आपके करियर में बहुत ज़्यादा चेंजेस हो रहा है, ठीक है। करियर में बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहे हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। Okay, angel of divine feminine, तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है ना कि आप जो है अपने ट्विन फ्लेम पार्टनर से मिलने वाले हो इन the near future. देखिए बहुत सारे लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। हो सकता है कि आप अपने सपने में देख रहे हो, फील कर रहे हो और काफ़ी जल्दी वो चीज़ होने वाला है, ठीक है। ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपकी इनर नोइंग हो रही है, ठीक है। खुद पे ट्रस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हो। आपका मतलब ऐसा दिखाई दे रहा है कि फीलिंग, कॉन्फिडेंस जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि रिलेशनशिप अगर किसी के साथ हो तो उनके साथ आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो सकता है और फीलिंग्स भी एक दूसरे के लिए और भी क्या हो रहा है, बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। रिलेशनशिप में हो तो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस में आते हुए दिखाई दे रहे हो। स्पेशली करियर के लिए दिखाई दे रहा है कि काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपके अंदर आने वाला है, ठीक है। और ऐसा दिखाई दे रहा है कि यूनिवर्स के साथ आप काफ़ी ज़्यादा अलाइन होने वाले हो, ठीक है। यहाँ पे ये भी इंफॉर्मेशन है कि आपके लाइफ में अब वो लोग रह जाएंगे सिर्फ जो कि आपके लिए ट्रू और सच्चा फील करते हैं, जो कि सच्चे हैं आपके लिए, वो लोग रहेंगे। देखिए ट्विन फ्लेम पार्टनर से बहुत सारे लोग मिल रहे हो, ये आपको चांस मिल रहा है, ठीक है। और कैसे होंगे वो पर्सन मैं आपको बताना चाहूँगी। फर्स्ट ऑफ ऑल वो मे बी आउटस्पोकन हो सकते हैं, हो सकती हैं, और काफ़ी ज़्यादा आपके सामने मतलब अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करेंगे खुल के, ठीक है। अगर कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपके बारे में पसंद नहीं आएगी तो वो भी आपको कह देंगे, ठीक है। मतलब वो चाहेंगे कि आप अपने अंदर सुधार लाओ, ठीक है। आपको हर्ट करने के लिए नहीं, बल्कि आपको एक अच्छा पर्सन में कन्वर्ट करने के लिए वो पर्सन आपको मदद करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ दिखाई दे रहा है कि जो आप अपने डिवाइन फेमिनिन से मिलने वाले हो, अगर यहाँ पे फेमिनिन वर्ड यूज़ हो रहा है तो आप ये मत समझिएगा कि सिर्फ मैं मेल के लिए बोल रही हूँ, ठीक है। कहने का ये मतलब है आप फीमेल भी देख रहे हो तो आपके पार्टनर डिवाइन फेमिनिन हो सकते हैं, मतलब कि हो सकता है कि वो ज़्यादा केयरिंग, इमोशनल, सेंसिटिव होंगे, ठीक है। हो सकता है कि आप डिवाइन मैस्कुलिन हो। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, आपके जो पार्टनर है वो ज़्यादा केयरिंग, ज़्यादा इमोशनल, ज़्यादा फीमेल वाली एनर्जी, कहने का मतलब है कि ज़्यादा केयरिंग, ज़्यादा इमोशनल, ज़्यादा सेंसिटिव हो सकते हैं, हो सकती हैं, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। और क्या इन्फॉर्मेशन है मैं आपको बताना चाहूँगी। Please God give me accurate message, क्या होने वाला है इनके near future में। ओके, यहाँ पे पहला कार्ड आया है एंजल ऑफ नर्चरिंग। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है, या तो आपके फैमिली के द्वारा या तो आपके पार्टनर के द्वारा, ठीक है। जो प्यार आपको पहले नहीं मिला वो प्यार आपको हो सकता है कि आपके करंट पार्टनर से, ठीक है, आपके हस्बैंड, आपके वाइफ से मिले। अप्रिशिएशन मिल रहा है आगे आने वाले टाइम में, near future में, ठीक है। आप पूरे दिल खोल के अपनी ज़िंदगी को जीते हुए दिखाई दे रहे हो। साथ साथ यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि आप जो है ना पूरी तरह कंप्लीट होने वाले हो, फिल होने वाले हो प्यार से,
ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपकी सोल में भी बहुत ज़्यादा क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है, ठीक है। एंड माइंड बहुत ज़्यादा शार्प हो रहा है, बॉडी की हीलिंग हो रही है, ठीक है। खुद से बहुत ज़्यादा प्यार करते हुए दिखाई दे रहे हो, खुद को पैम्पर कर रहे हो, खुद को नर्चर कर रहे हो, ये सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है एंजल ऑफ एक्शन से कि आगे आने वाले टाइम में, near future में आप कोई काम कर रहे हो और जिस भी काम में आप हाथ बढ़ा रहे हो काफ़ी फोकस के साथ, प्लान के साथ चीज़ों को कर रहे हो, पेशेंस एंड प्लान के साथ, और आपके वो सारे काम हो भी रहे हैं, ठीक है। आपके अंदर चिड़चिड़ापन, गुस्सा वो सब खत्म हो रहा है, आप डाउन टू अर्थ होते हुए दिखाई दे रहे हो, सबके फीलिंग्स को समझ रहे हो, सबको कद्र, मतलब सबके फीलिंग्स की कद्र कर रहे हो और आपकी भी फीलिंग्स की कद्र की जा रही है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होते हुए दिखाई दे रहे हो। आपका कुछ प्रोजेक्ट हो सकता है कि आप कुछ प्रोजेक्ट वगैरह कर रहे हो तो वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। बहुत दिन से आपका एग्ज़ाम या फिर कोई काम, ठीक है, वर्क प्लेस पे रुका हुआ है, आपके जॉब में जो भी जॉब कर रहे हो, तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो चीज़ अब कंप्लीट होगा, चाहे वो आपका सैलरी भी हो सकता है, प्रमोशन भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपका सैलरी बहुत दिन से रुका है तो हो सकता है कि सैलरी वगैरह आपको मिल जाए, ठीक है। प्रमोशन होने के भी चांसेस हैं और ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका जो एंड रिजल्ट होगा वो काफ़ी ब्यूटीफुल होगा, ठीक है, जॉयफुल होगा। उसके बाद यहाँ दिखाई दे रहा है कि आप आगे आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड रहने वाले हो, ठीक है। और ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको आगे आने वाले टाइम में किसी की भी ज़रूरत नहीं होगी, आप बहुत ज़्यादा खुद के अंदर कॉन्फिडेंस फील करोगे, आप अपने एबिलिटी को पहचानते हुए दिखाई दे रहे हो। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अगर आप किसी प्रोजेक्ट पे, किसी बिजनेस पे काम कर रहे हो तो वो आपको बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल रिजल्ट देने वाला है आगे आने वाले टाइम में। एंजल ऑफ क्लियरिटी का कार्ड है, इसके थ्रू ऐसा दिखाई दे रहा है ना कि अगर आपके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स, उथल पुथल चल रहे हैं तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि क्लियरिटी मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे ये भी हो सकता है कि बहुत सारे लोगों का लीगल केसेस है तो उसमें भी आपको क्लियरिटी मिल रही है, ठीक है। आप अपनी लाइफ के सिचुएशन को काफ़ी अच्छे, मतलब क्लियर करते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। आपने खुद एफर्ट लगाया है और आप जो है एक बहुत अच्छे समय में आते हुए दिखाई पड़ रहे हो। कहने का ये मतलब है कि अभी आपका जैसा लाइफ चल रहा है उससे बहुत बेटर आपको लाइफ मिलेगा, ठीक है। आपके पर्सपेक्टिव में भी चेंजेस मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप उसको देखते थे, कभी इसको देखते थे, कभी इससे कंपेयर करते थे, कभी उससे कंपेयर करते थे, लेकिन अब आगे आने वाले टाइम में इन the near future से ही आपके पर्सपेक्टिव, आपके थॉट प्रोसेस में चेंज हो रहा है और ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका सिर्फ और सिर्फ फोकस खुद पे रहेगा, ठीक है, दूसरों पे नहीं रहेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ कि आपके अंदर अवेयरनेस आ रहा है, ठीक है, सोचने समझने की शक्ति अच्छी हो रही है, ग्रेट अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर आ रही है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी पहले के टाइम से ही, ठीक है। और क्या इन्फॉर्मेशन है?
Please God give me accurate message. Okay, यहाँ पे है angel of change. Yes, definitely आपकी लाइफ में बहुत बड़े चेंजेस होंगे, ठीक है। और चेंजेस जो हो रहे हैं आपकी लाइफ में ना, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। बेटर लाइफ सिचुएशन जो है वो बेटर होते हुए दिखाई पड़ रहा है। साथ साथ आप ग्रेटफुल फील करने वाले हो, ठीक है। एंड यहाँ ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो बैलेंस, जो पीस, जो शांति के लिए आप तरस रहे थे, वो बैलेंस आपके लाइफ में आ रहा है। एंड साथ साथ आप जो है फिजिकली भी स्ट्रांग होते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। बॉडी पार्ट्स में प्रॉब्लम है, ऐसा दिखाई दे रहा है कि सारे बॉडी प्रॉब्लम्स, बॉडी के जो भी प्रॉब्लम है, हेल्थ रिलेटेड दिखाई दे रहा है, जैसे नस, नर्व को लेकर प्रॉब्लम है, ठीक है, हड्डियों को, बोन्स को लेकर या मसल्स को लेकर, अगर लेग्स में वगैरह ये सब जगह पे आपके प्रॉब्लम्स हैं तो वो ख़त्म हो रहा है, ठीक है। मसल्स, बोन, नर्व्स, ये सारी चीज़ को लेकर प्रॉब्लम्स है, ख़त्म हो जाएंगे और साथ साथ आपकी लाइफ में बैलेंस आएगा, ठीक है, इमोशनली भी और फिजिकली भी। ज़्यादातर मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है, कंपेयर क्या किया जाए यहाँ पे, तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि इमोशनली भी आप बैलेंस हो रहे हो और फिजिकली भी बैलेंस हो रहे हो। तो बैलेंस एनर्जी हर तरीके से आते हुए दिखाई पड़ रहा है एंड मेजर लाइफ चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। और एक्सपीरियंस भी बहुत कुछ कर रहे हो, ये भी चीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। ऑलराइट, then क्या इन्फॉर्मेशन है, please God give me accurate message for my dear viewers. यहाँ पे आपके लिए है angel of inner peace. वाह, that's great. यानी कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा शांति आ रही है, आपके मन में स्ट्रेंथ आ रहा है, ठीक है, आपके अंदर शांति आ रही है। साथ साथ आप लोग ये कहिए या फिर आप लोग ये लिखिए कमेंट में, I am calm and peaceful, all is well, my life is good, ठीक है। इस तरीके से आप लोग चीज़ें जो है लिख सकते हो, ठीक है, कि मेरा लाइफ अच्छा चल रहा है। तो यहाँ पे अगर आप कमेंट में लिखते हो ना तो ये बहुत अच्छा जगह है, आप जो है यूनिवर्स से डायरेक्ट अलाइन हो जाओगे, ठीक है। यहाँ पे इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप लोग जो भी दिल में बातें हैं वो चीज़ लिख सकते हो, ठीक है। और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सभी का रिप्लाई करूँ, ठीक है। ऑलराइट, और मैं सभी के लिए प्रे करती हूँ। ये चीज़ आप लोग बिल्कुल इस चीज़ के लिए निफिक्र रहिए, ठीक है, फिक्र करने का ज़रूरत नहीं है। प्रे यहाँ से हो रहा है और बहुत जल्दी सबका समाधान, सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप जो है यूनिवर्स के साथ, मतलब कि अर्थ के साथ भी बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होते हुए इन the near future दिखाई पड़ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे अट्रैक्शन दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि आपके तरफ बहुत सारे लोग ना फिजिकली अट्रैक्ट होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहे हो, माइंड से भी और बॉडी से भी, ठीक है। और जो भी आपकी एनर्जी ड्रेन करती थी, ठीक है, कहने का मतलब है जो भी आपका एनर्जी सक करता था वो सारी चीज़ें आपके लाइफ से जा रही हैं। एंड यहाँ पे है rose quartz, wow that's great, angel of loving relationship, oh my god. यहाँ पे तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि किसी के साथ आपका रोमांटिक
रिलेशनशिप जो है शुरू होने वाला है। कुछ लोगों के लिए तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका रिलेशनशिप जो है ना इम्प्रूव होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे एंजल्स आपसे पूछना चाहते हैं, are you ready for a new relationship? क्या आप न्यू रिलेशनशिप के लिए रेडी हो? क्या आप अपने रिलेशनशिप को इम्प्रूव करने के लिए रेडी हो? ठीक है, तो यहाँ ऐसा दिखाई दे रहा है कि यस डेफिनेटली आपके रिलेशनशिप में भी इम्प्रूवमेंट हो रहा है, जो कि रिलेशनशिप को फिर से ठीक करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर है कि आपका रिलेशनशिप अच्छा हो जाएगा, जिससे आप प्यार करते हो वो वापस से आपकी लाइफ में आ रहे हैं, उनके साथ जो है आपकी अच्छी फ्रेंडशिप हो रही है, वो आपके साथ ओपन अप हो रहे हैं, ठीक है। रोमांटिक कनेक्शन दिखाई दे रहा है, फुलफिलमेंट हो रहे हैं विशेष के, जो भी रिलेशनशिप से रिलेटेड आपके विशेष है वो विशेष भी फुलफिल हो रहे हैं। और दूसरी बात, सिंगल्स के लिए यहाँ दिखाई दे रहा है कि आपके लव लाइफ में कोई इंटर कर रहा है, वो आपके डिस्टेंट लाइफ पार्टनर हो सकते हैं, ठीक है। मैंने वीडियो बनाया है, इन स्क्रीन में मैं लगाऊंगी, आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा कि आपके डिस्टेंट लाइफ पार्टनर कौन है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि कुछ लोगों के साथ आपका फ्रेंडशिप भी अच्छा हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये सारे चांसेस है। और कुछ लोगों के लिए तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके कोई फ्रेंड ही आपके डिस्टेंट लव पार्टनर निकल सकते हैं, ठीक है। आपके जो पर्सन होंगे ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा इंकरेज करने वाले होंगे, मोटिवेट करते होंगे, इंस्पायर करते होंगे, ठीक है। मैं आपको 4 कार्ड्स और भी लेकर बताऊंगी क्या इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। This one, okay, please God give me accurate message, angel of kindness, wow. तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी विजडम में भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि लोग आपकी तरफ अपना प्यार, अपना काइंडनेस दिखा रहे हैं, लोग आपके वेल विशर, आपके सपोर्टर बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। अगर आपका बिहेवियर किसी के साथ ख़राब था, रूड था, तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपका भी बिहेवियर सभी के साथ अच्छा हो रहा है, ठीक है। आप काइंड हार्टेड बनते हुए दिखाई दे रहे हो। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आप चीज़ों को पहले उतने अच्छे से सोचते समझते नहीं थे, लेकिन अब ऐसा दिखाई दे रहा है ना कि आप जो है चीज़ों को अच्छे से सोच रहे हो, समझ रहे हो, ठीक है। It means कि आपके अंदर अवेयरनेस आ रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोगों के साथ आपका इंटरेक्शन होते हुए दिखाई पड़ रहा है। हो सकता है कि आगे आने वाले टाइम में आपके लाइफ में कुछ नए पीपल आ रहे हैं, ठीक है। आपके करियर से रिलेटेड ऐसा दिखाई दे रहा है कि कुछ नए पीपल आ सकते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं आपके लाइफ में, ठीक है। और कुछ नए अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। ऑलराइट, बैलेंस तो है, डेफिनेटली आपके लाइफ में बैलेंस आ रहा है। Then यहाँ पे आपके लिए दिखाई दे रहा है कि एक लविंग रिलेशनशिप आपका शुरू होने वाला है और कहा जा रहा है कि इंजॉय कीजिए उस चीज़ को,
ठीक है, क्योंकि वो जो पर्सन होंगे ना वो काफ़ी फ्रेंडली नेचर के होंगे, लविंग नेचर के होंगे, प्यार करेंगे और आपको सपोर्ट भी करेंगे, न्यू इन्फॉर्मेशन, न्यू आइडियाज़ देंगे, ठीक है। आगे आने वाले टाइम में आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर क्यूरियस होते हुए दिखाई दे रहे हो। आपके अंदर वो क्यूरियसिटी मैं देख पा रही हूँ और चीज़ों पे रिसर्च कर रहे हो, पढ़ रहे हो, नई नई चीज़ें सीख रहे हो। आगे आने वाले टाइम में इन the near future, निकट भविष्य में ऐसा हो सकता है कि आप कोई नई स्किल सीखो, ठीक है। जो भी चीज़ें आपके अंदर कमी थी, ऐसा दिखाई दे रहा है कि उस कमी को आप पूरा करने वाले हो, ठीक है। यहाँ पे खुद ऐसा एंजल्स कह रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन है। और ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि कोई बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स टास्क जिससे आप डरते थे, वो उस टास्क को आप कंप्लीट करते हुए दिखाई दे रहे हो और ये आप प्रूफ करने वाले हो कि आप भी कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। आपके अंदर वो स्ट्रेंथ है, क्योंकि यहाँ पे इनर स्ट्रेंथ का भी कार्ड है। यहाँ पे आप सभी लोग ऐसे भी अफर्मेशन कर सकते हो कि it is safe for me to be powerful in loving ways, ठीक है। देखिए, ज़रूरी नहीं है इंसान जो है पावरफुल है तो वो दूसरों को डराए धमकाए तभी वो पावरफुल बनेगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि आप लोगों को प्यार करके भी जो है पावरफुल बन सकते हो, उनका दिल जीत सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ दिखाई दे रहा है कि आगे आने वाले टाइम में इन the near future आपके लाइफ में शायद आपको कुछ पावर, पोजीशन, अथॉरिटी मिल रही है। ये भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि पावर की बात की गई है एंजल के द्वारा, डेफिनेटली पावर से भी रिलेटेड आपके लाइफ में कुछ हो रहा है, ठीक है। और साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपने कुछ मैनिफेस्ट किया है, मैनिफेस्टेशन डेफिनेटली पूरा होगा आपका, ठीक है। आपके लिए और क्या इन्फॉर्मेशन है मैं आपको बताना चाहूँगी। Please God give me accurate message for my dear viewers, please guardian angel, please God give me accurate message. Okay, Saint Christopher यहाँ पे आपसे कहना चाहते हैं। ओके, सो यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपके अंदर जो पोटेंशियल है वो अनलिमिटेड है, ठीक है। आपको ऐसा फील करना है कि आप जो है आप अनलिमिटेड हो और आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि लोग आपके लाइफ में इंटर कर रहे हैं, आपसे नई नई चीज़ें सीख रहे हैं। आगे आने वाले टाइम में आप कुछ अपना लाइक ऐसा दिखाई दे रहा है कि कुछ लिख रहे हो, कुछ लोग राइटर बन रहे हो, ठीक है, कुछ लोग शायरी भी लिख सकते हो, कुछ लोग अपना सॉन्ग लिख सकते हो, ये भी चीज़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। कुछ लोग अपना न्यू चैनल स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, और बहुत तरक्की कर सकते हो, ये भी चीज़ दिखाई दे रहा है। जैसा कि आपको पेंटिंग वगैरह पसंद है, सिंगिंग पसंद है, तो आप उस चीज़ को रिप्रेजेंट कीजिए, क्योंकि अब बहुत देर हो जाएगी, कब स्टार्ट करोगे, अब आपको स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है। तो आपके अंदर कुछ टैलेंट है तो उसको शो कीजिए।
और अगर आप सीख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, सीखिए, उसके बाद फिर कीजिएगा। तो यहाँ ऐसा दिखाई दे रहा है, यस डेफिनेटली आपको ना बहुत ज़्यादा किसी के द्वारा गाइडेंस मिल सकता है, कोई टीचर हो सकते हैं, कुछ लोग बिल्कुल सही पाथ पे चल रहे हैं। मुझे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी लोग बिल्कुल सही पाथ पे दिखाई दे रहे हैं और आप सबसे ज़्यादा ना खुद को गाइड करते हो, ठीक है। कोई गाइड करे या ना करे, आप खुद को बहुत अच्छे से गाइड करते हो और बिल्कुल एक सेक्रेट, एक पवित्र, एक सही पाथ पे आप चल रहे हो। यहाँ पे ये चीज़ मुझे दिखाई पड़ रहा है। कोई आपको इंस्पायर करे या ना करे, आप खुद को इंस्पायर कीजिए, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ दिखाई दे रहा है कि कुछ क्रिएटिव तो होगा आपके लाइफ में, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि you are divinely inspired, okay. और क्या इन्फॉर्मेशन है? Please God give me accurate message, please mother Mary unicorn give me accurate message for my dear viewers. Okay, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको किसी चीज़ का रियलाइजेशन होने वाला है आगे आने वाले टाइम में। शायद आपने किसी को हर्ट किया है, ठीक है, तो फिजिकली, मेंटली, इमोशनली किसी भी तरीके से हर्ट किया है, तो वो सारी बातें हो सकता है कि इन the near future आपको याद आए, ठीक है। और आपको उस वक्त क्या फील करना है कि मुझसे जो भी हुई, जो भी गलती हुई, इसके लिए भगवान माफ़ कर देना, क्योंकि यूनिवर्स के ही आप सभी बच्चे हो, ठीक है। अगर आप पूरे दिल से माफ़ी मांगते हो तो माफ़ी मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि जो यूनिवर्स होते हैं ना वो बहुत दयालु होते हैं, चाहे आप मदर मानो या फादर मानो, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा दयालु होते हैं और वो आपको माफ़ भी करेंगे। तो यहाँ से कहा जा रहा है कि आप जो है अपने किसी पुरानी बातों को रियलाइज़ कर सकते हो। बहुत अच्छी बात है कि अपनी गलतियों को रियलाइज़ करके आप आगे बढ़ोगे तो। और यहाँ पे कुछ ऐसा भी रियलाइज़ कर सकते हो कि आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली, मेंटली, इमोशनली, फिजिकली जो है फिट हो चुके हो, ठीक है। आपके अंदर अब किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, अब आप कुछ भी कर लोगे, तो इस तरह की चीज़ आप फील करने वाले हो, ठीक है। ऐसा हो भी सकता है कि आप बहुत सारी चीज़ें अचीव करने लगो। आगे आने वाले टाइम में आपको कुछ साइंस भी दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि एंजलिक नंबर भी दिखाई दे सकते हैं, ठीक है। तो इतना दिखाई दे रहा है ना कि पॉजिटिविटी आपकी तरफ आ रही है, in the near future positive energy आपके लाइफ में आ रही है, क्रिएटिव आइडियाज़ आ रहे हैं, मेंटल ब्लॉक्स ख़त्म हो रहे हैं और कोई भी चीज़ों को सिस्टमेटिकली जो है कर रहे हो, ठीक है। और क्या इन्फॉर्मेशन है आपके लिए? Please God give me accurate message, please God give me accurate message for my dear viewers. Oh my God, that's great. Mother Mary का कार्ड यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे आपको कहना है, मैं आप सभी को बता रही हूँ और आप सभी को यहाँ पे कमेंट में लिखना भी है, ठीक है। चाहे तो आप लिख सकते हो, इससे क्या होगा कि एनर्जी आप क्लेम कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे है कि मदर मैरी आपको कहना चाहती हैं, I am an instrument of peace and love, ठीक है।
तो यहाँ पे ये चीज़ कहना चाहती हूँ कि आप लोग इस तरीके से फील कीजिए, इस तरीके से बोलिए, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि मदर मैरी जो है आपकी तरफ बहुत ज़्यादा मर्सी, दया और काइंडनेस जो है भेज रही हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि मिरेकल्स होने वाला है आपके लाइफ में, आपके जो सपने हैं उसके बियॉन्ड जाकर चीज़ें आपको मिल रही हैं, ठीक है। और जो भी मैनिफेस्टेशन आपने किए हैं वो भी आपके मैनिफेस्टेशन पूरे हो रहे हैं, ठीक है। अच्छी एनर्जी है, बहुत अच्छी पॉजिटिव एनर्जी है, लेकिन थोड़ा सा आपको एक्टिव रहना है, ठीक है। और क्या इन्फॉर्मेशन है यहाँ आपके लिए, दो इन्फॉर्मेशन और है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि आप लकी बहुत हो, ठीक है, एंड आपकी तरफ अबंडेंस आ रहा है, प्रॉस्पेरिटी आ रही है। देखिए मटेरियलिस्टिक थिंग्स में ऐसा हो सकता है कि आपको बहुत सारी चीज़ें मिले, जैसे कि प्रॉपर्टीज़ वगैरह खरीदना, घर खरीदना, तो ये सारी चीज़ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अपने जो भी अप्स एंड डाउन्स, जो भी कमी है, वो सारी चीज़ों को आप एक्सेप्ट करके लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। आपकी इंट्यूटिव स्किल जो है, मतलब कि साइकिक एबिलिटीज़ भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। इन्वायरमेंट के साथ जो है आप काफ़ी ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हो, ठीक है, और करने की ज़रूरत भी है, ओके। आप बहुत ज़्यादा फोकस होते हुए दिखाई दे रहे हो। फोकस मतलब कि आप किसी भी चीज़ के लिए प्लान किए हो, जो भी आपके ड्रीम्स है उसको रियलिटी में चेंज कर रहे हो, उसके लिए काम कर रहे हो, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप आगे आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। एंड क्या है इन्फॉर्मेशन आपके लिए, कोई बहुत बड़ा ग्रेट आइडिया मिलने वाला है इन the near future आपको, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि पीपल, इन सारे लोग आपको सुन रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप स्टेज पे हो, ठीक है, अपनी बातों को रख रहे हो और आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, लाइफ में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत कुछ मिलेगा आपको, नेम फेम भी मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि आप जो है, बहुत सारे लोग यहाँ पे म्यूज़िक के फील्ड से दिखाई दे रहे हो, आप म्यूज़िक में कुछ अच्छा करना चाहते हो, तो ये टाइम आपके लिए बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। आगे आने वाले टाइम में इन the near future बहुत फ्रूटफुल रिजल्ट आपको मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे है। जो भी म्यूज़िक, सिंगिंग या फिर कुछ इंस्ट्रूमेंट वगैरह प्ले करते हो या पेंटिंग करते हो, राइटिंग करते हो, ठीक है, स्केचिंग वगैरह, तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत कुछ अच्छा होने वाला है आपके लाइफ में। पूरी दुनिया आपको सुनते हुए दिखाई दे रही है, आपको नेम फेम मिल रहा है। या फिर आप अगर कोई स्टैंड अप कॉमेडियन बनना चाहते हो, ठीक है, या फिर मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहते हो, अपना चैनल शुरू करना चाहते हो, आप लोग कीजिए, बहुत अच्छी एनर्जी आ रही है आपके लिए। और आपको क्या मिलेगा, तो 3 कार्ड्स मैं आपको बता ही देती हूँ लेकर।
यहाँ पे इंफॉर्मेशन है आपके लिए, यहाँ पे चांसेस है कि कोई पास्ट से आपके लाइफ में इंटर कर सकते हैं, ठीक है, और पास्ट के पर्सन के साथ रोमांटिक रिलेशनशिप भी शुरू हो सकता है। Then यहाँ पे इंफॉर्मेशन है आपके लिए, यस, कोई पर्सन तो आ रहे हैं आपके लाइफ में जो कि बहुत loyal, dedicated, honourable and kind person होंगे, ठीक है, और ये बिल्कुल गार्जियन एंजल के द्वारा भेजे गए पर्सन है। और क्या है इन्फॉर्मेशन यहाँ पे? इन्फॉर्मेशन देखिए, यहाँ पे आपको ये बताना चाहूँगी कि जिसके साथ आप रिलेशनशिप में आने वाले हो वो एक लॉयल कनेक्शन होगा, लॉयल पर्सन होंगे वो, ठीक है। लॉयलिटी दिखाई दे रही है आपके तरफ आ रही है। आपके जो पर्सन होंगे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे, ठीक है, ये बात हो गया। दूसरी बात, यहाँ ऐसा दिखाई दे रहा है कि स्टडी में आपके करियर में कुछ बड़ा अपॉर्चुनिटी आपको मिल रहा है, साथ साथ आप बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो रहे हो, गुड न्यूज़ मिल रहा है आपको फाइनेंशियल मैटर में, ठीक है। तो फाइनेंशियल अगर प्रॉब्लम चल रहा है तो फाइनेंशियल इशू ख़त्म होने वाले हैं, साथ साथ फाइनेंशियल गेन भी हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बॉटम ऑफ the deck मैं आपको बता देती हूँ क्या है आपका। ओके, तो आगे आने वाले टाइम में आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो रहे हो, इंटेलिजेंट होते हुए दिखाई पड़ रहे हो, एंड साथ साथ आपकी स्पिरिचुअल टीचिंग भी हो रही है, आपकी सेल्फ डिस्कवरी भी होते हुए दिखाई पड़ रही है। आप आगे आने वाले टाइम में किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हो, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा एडवेंचरस हो रहे हो और बिना थके चीज़ों को कर रहे हो, लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। ओके, सो ये सारी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए पाइल 2। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। पर्सनल रीडिंग के लिए कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और insta ID के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। तो चलते हैं, तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और अपने पूरे फैमिली का भी।